किसान साथियों नमस्कार, आप सबका हार्दिक स्वागत है Amazing Kisan चैनल में। किसान साथियों, आज है 1 मई और मैंने कहा था कि मैं इस दिन से अपने बाग की कटिंग शुरू करूंगा। किसान साथियों ये देखिए, ये जो लाइन है ये लगभग 10 पेड़ों की मैं कटिंग कर चुका और ये पूरी मेरी 5 फीट पर पेड़ है। ये पेड़ देखिए, ये 2 वर्ष का हो चुका, देखिए कितना अच्छा इसका तना हो गया। और हमने 2 वर्ष में पहले इसका छत्रक का निर्माण किया है। मैंने इसकी कटिंग की है। इसमें फरवरी से पानी बंद था, लेकिन बारिश होने के कारण कल्ले निकलने लगे। आप ये अगर ध्यान से देखेंगे, थोड़ा क्लोजअप दिखाओ, तो ये देखिए नए कल्ले शुरू हो गए। ये देखिए यहाँ पर ये नए कल्ले शुरू हो गए। तो हमें अब इसकी कटिंग में एक मूलभूत सिद्धांत का ध्यान रखना है। जो हमारी ये डंडियाँ निकली थी नए वाली, जो पिछले साल कटिंग की थी, उनको हमें 60% काट देना है, 40% रखना है। कट हमेशा तिरछा लगाइए और हमें इस तरह से करना है कि ये मेरी हाइट जो है ना लगभग 5.5 फुट की होगी, इससे ऊपर ना जाए पौधा, चूँकि ये 2 वर्ष का पौधा है। आप ध्यान से देखिए, मेरी पहली कटिंग जो है ना यहाँ से हुई थी, यहाँ से ये हुई थी। इसके बाद मैंने 1 2 3 4 शाखाएँ रखी थी। उसके बाद दूसरी कटिंग मैंने पिछले साल जून में यहाँ से की थी और ये जून में की थी। और उसके बाद ये जो कटिंग है ये मैंने इसमें लगभग सितंबर में की थी। अब मैं इस कटिंग के पास से ही छोड़ दूंगा, चूँकि मैं इसे बहुत ज़्यादा नहीं ले जाना चाहता और मेरा इरादा इस पर हद से हद 5 किलो अमरूद लेने का है एक पेड़ से। चूँकि अमरूद बहुत आएंगे, कल्ले बहुत आएंगे। आप देखिए कितना अच्छा कल्ला निकल रहा है, ये देखिए यहाँ पर, ये देखिए कल्ले शुरू हो गए इसमें। तो मेरा 5 किलो अमरूद लेने का है और इतने कल्ले आएंगे, फिर उनमें से मैं अच्छे अच्छे कल्लों का सर्जन करूंगा कि मैं उनमें सेलेक्ट करूंगा कि कौन से कल्ले अच्छे होते हैं। उसके बाद जब इसमें कलियां आएंगी तो उन कलियों में भी मैं सेलेक्ट करूंगा, सारे अमरूद नहीं रखूंगा, ताकि अमरूद अच्छा हो, मोटा हो और अच्छा स्वस्थ हो। किसान साथियों, कटिंग का सबसे बड़ा फ़ायदा होता है कि आपको ये ध्यान रखना है कि कटिंग के पश्चात आपके पूरे पेड़ में हवा और धूप की प्रचुरता होनी चाहिए। जितनी हवा होगी उसके अंदर और धूप लगेगी, उतना ही आपके फल अच्छे होंगे और फूल गिरेंगे भी नहीं। आइए अब शुरू करते हैं इस पेड़ की। ये देखिए, ये मैंने काट दिया है पेड़, इसके ये सब पत्ते मैं गिरा दूंगा। जो मेरे अभी वर्कर आएंगे मैं इनको गिराते चलेंगे, इस तरह से गिरा दूंगा और मैं कोई भी पत्ता नहीं रखूँगा।
अब मैं बताता हूँ। अब देखिए, चलिए इसके शुरू करते हैं। तो ये जो कटिंग है ये यहाँ से करी थी, तो मैं इसको यहाँ से काट दूंगा इस तरह से, इससे ऊपर मैं नहीं ले जाऊँगा। जो ये एक्स्ट्रा हैं इनको भी हटा दूंगा और ये मैं हटा दूंगा यहाँ से। इसमें नए कल्लों का सृजन होगा और जो ये कल्ले आए हुए हैं इसमें एक पत्ती छोड़कर मैं इसको भी काट दूंगा, यहाँ से दूसरे कल्ले निकलेंगे। ये देखिए, ये मैंने कर दिया। किसान साथियों, आपको ये ध्यान रखना है कि जो भी शाखाएं काटनी है वो पकी हुई होनी चाहिए, उन्हीं को रखेंगे आप। और जो छोटे वाली हैं, आप देखिए ये कल्ले निकल रहे हैं इसमें, यहाँ से दिखाइए, 1 2 3, हमें इतने कल्ले चाहिए भी नहीं। अब इसके बाद हम सेलेक्ट करेंगे। देखिए ये एक जो बरसात के कारण आ गया, ये बरसात का अमरूद है, तो इसको हम यहाँ से हटा देंगे, इसको हटा देंगे। तो अब देखिए ये मैं इसका कितना अच्छा आपको बताता हूँ। ये मेरी जो दो मुख्य शाखाएं हैं इसमें देखिए, ये यहाँ से पहली कटिंग हुई थी, इससे पहले वाली। अब इनमें से मैं इसकी लगभग 60% पर कटिंग कर दूंगा। और जो ये कल्ले निकले थे इसमें बस एक पत्ती रखकर, ताकि इसकी जड़ में से यहाँ से फिर कल्ले निकलेंगे। अगर कल्ला निकलना होगा यहाँ से भी निकलेगा, यहाँ से जितनी आँख हैं इसमें इन सब में से निकलेगा। और मैं फिर उनमें से सेलेक्ट करूँगा करीब 45 दिन बाद मैं सेलेक्ट करूँगा कि मुझे कौन से रखने हैं कौन से नहीं रखने हैं। ये देखिए, इसको मैं हटा दूँगा, इसको मैं थोड़ा सा बड़ा रखूँगा ताकि इसमें से मुझे कल्ले, ये कमज़ोर शाखा है इसको मैं हटा दूँगा, ये एक्स्ट्रा है इसको मैं हटा दूँगा, इसको मैं हटा दूँगा, ये भी मैं हटा दूँगा, इसको नहीं रखूँगा। और जो यहाँ पर है इनको भी मैं हटा दूँगा। ये देखिए कितना अच्छा कल्ला निकल रहा है। ये जो छोटे वाले हैं एक्स्ट्रा हैं जिन्हें शक्कर बोलते हैं, इनको भी हटा देंगे। ये देखिए आ रही है ना पूरी। ये जो नीचे जाएंगे इनको भी हटा दीजिए। अब ये देखिए इसकी ये दो मेन शाखाएं, इनका चयन करना हमें, तो इसको हम यहाँ से कट कर देंगे 60% से, इसको यहाँ से कट कर देंगे। ये कल्ला हम हटा देंगे, ये कल्ला पुराना है, एक पत्ती रखकर इसको भी हटा देंगे, इसको भी एक पत्ती से हम हटा देंगे। अब इसमें से जिन कल्लों में चल रहा था, जो कल्ले चल रहे थे, जितनी भी एनर्जी थी वो सब हमारी नए कल्लों के सर्जन में काम आएगी। ये देखिए, ये हम इसको रखेंगे। आप देखिए कितने अच्छे कल्ले निकल रहे हैं यहाँ से, 1 2 3 4 5 6 7 8, लेकिन हमें इतने चाहिए नहीं। किसान साथियों, ये वो पोर्शन है मेरा, मैं इसमें पूरे विस्तार से दिखाऊंगा आपको कि जिसमें मैंने हाथ से कलियाँ तुड़वाई थी। आपको मैंने दिखाया था, शायद भाग 3 था वो, कि मैंने दिखाया था कि हाथ से मैंने आधे खेत में जो ये पोर्शन है इस तरह का, ईस्ट साइड का, इसमें मैंने सब में हाथ से कलियाँ तुड़वाई थी, लेकिन उसके बाद भी आ गई कलियाँ।
तो ये मेरा देखिए अब इसका लगभग हो गया। आप देखिए कि एक ये छातानुमा छतरी की तरह की शक्ल बना दिया। आइए एक और पेड़ को देखते हैं। ये देखिए, ये पेड़ दिखाइए कितने फूल आ रहे हैं। अब इसी को क्रॉप रेगुलेशन कहते हैं कि इन फूलों को हमें नहीं रखना है। मैंने तुड़वाए थे फिर भी इसमें आ गए। अब हम इसकी करते हैं, ये है इसकी नीचे की शाखा, इसको हमें इतने नीचे नहीं चाहिए, इसको हम हटा देते हैं। ये शाखा है, इसको हम रखेंगे, इसको हम यहाँ से काट देंगे ताकि इसमें से नीचे से कल्ले सर्जन होंगे। एक ये शाखा है, इसमें जो ये एक्स्ट्रा हैं इनको हम हटा देंगे। ये थोड़ी बड़ी है, इसको हम ऊपर ले जाएंगे। ये जो तीन हैं ये हम छोटी छोटी ले जाएंगे। इसके बाद जो ये वाली शाखा है इसको भी हम यहाँ से देखिए, ये इसको मैं यहाँ से हटा रहा हूँ। जहाँ पहली कटिंग थी, ये आप देखिए, ये पहली कटिंग थी यहाँ पे, इससे पहले वाली, तो इसके पास से ही हटा रहा हूँ ताकि इसमें नीचे से कल्ले निकले। फिर अगर हम इसे नहीं हटाएंगे तो कल्लों का सर्जन नहीं होगा। ये ध्यान रखना है कि पेड़ में प्रचुर मात्रा में धूप और हवा का आगमन जरूर अवश्य होना चाहिए। अगर धूप और हवा नहीं होगी, एक मेरे किसान भाई हैं, उन्होंने बहुत अच्छी वीडियो भेजी है, उसको मैं बनाऊंगा, एक किसान ऐसा भी है के अंतर्गत, तो उनके पेड़ों पर बहुत अच्छा मतलब बड़े पेड़ हो रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि त्यागी जी 2 साल से मेरा फल कम हो गया। मैंने कहा तुमने कटिंग ही नहीं की है। कहते हैं हाँ सर, अब की बार मैं कटिंग कर रहा हूँ इसकी, वो भी मैं आपको दिखाऊंगा। तो ये देखिए, ये आप ध्यान से देखिए, ये मेरा पहला कट है यहाँ से। इसके बाद 1 2 3 4 शाखाएँ थी। अब मैं इसमें से ये इसको 60% पर यहाँ से काट दूंगा, इसको भी काट दूंगा। किसान साथियों मुझे कहते हैं कि ये आदमी अपने अमरूद बड़े करता रहता है और काटता रहता है, लेकिन अब की बार मैं दिखाऊंगा कि कितने अच्छे इसमें फल आएंगे। ये ललित वैरायटी है मेरी, और ये देखिए इन सब को मैं हटा दूंगा जितने भी हैं। ये शाखा मैं हटा दिया, देखिए कितने कल्ले निकल रहे हैं। इन सब को दोबारा से सर्जित होंगे यहाँ पर कल्ले। ये देखिए, ये जो 3 शाखाएं हैं, इनको हमारा मुख्य जो ध्येय है हमारा, इन पर कल्ले सर्जित, ये जो 3 शाखाएं हैं इन पर नए कल्ले हम सर्जित करेंगे। तो ये जो आया हुआ है इसको हटा देंगे और इनके मैं पत्ते भी तुड़वा दूंगा इस तरह से। किसान साथियों एक बात का ध्यान रखना, अगर आपके कल्ले निकल गए हों तो आप ज़रा पत्ती हटाते समय ध्यान रखिएगा इनको। अब ये देखिए इसमें कितने कल्ले, जितनी भी नई शाखाएं निकलेंगी सब में भरपूर मात्रा में कलियां आएंगी। अगर आप नई, और हमेशा जो कलियां निकलती हैं वो नई शाखाओं पर निकलती हैं, पुरानी पर कभी भी नहीं आएंगी। तो ये भी मैं हटाऊंगा, चूँकि मैं इधर इसको ज़्यादा नहीं ले जाना चाहता, ये थोड़ा मैं रख लूँगा। तो आपको थोड़ा सा ध्यान रखना है।
ये मेरी मेन शाखा है, इनको मैं 60% से करूँगा। ये मैं हटा दूँगा इसको, ये भी मैं हटा दूंगा, चूँकि ये दूसरी तरफ से आएगी इधर वाली शाखा, ये ध्यान रखना, इधर मैं ज़्यादा नहीं जाने दूंगा इसको, ये छोटी रखूँगा। ये देखिए यहाँ से, और लीजिए श्रीमान, ये हो गई आपकी इस पेड़ की कटिंग। अब जो पत्ते हैं इन पत्तों को हम हटा देंगे इस तरह से। अभी मेरी लेबर आएगी पीछे तो कुछ और काम कर रही है, तो वो इन सब पत्तों को हटा देगी। ये पत्तों की ज़रूरत नहीं है, इनसे हमें भरपूर मात्रा में कार्बन मिलेगा जब नीचे हम इसमें डिकम्पोजर भी देंगे पानी के साथ। किसान साथियों, इस बार मौसम अनुकूल नहीं है अमरूद की बागवानी के, चूँकि हमारे यहाँ बारिश हुई है और अभी मंगलवार को फिर बारिश होगी। पता नहीं मैं कर पाऊँगा पूरी कटिंग या नहीं कर पाऊँगा, ये एक बहुत बड़ा सवाल है। तो जो कल्ले हैं उनको काट दीजिए और ये आप इसे हटा दीजिए इस प्रकार। अब आप देखिए कि इसमें सब यहाँ से कल्ले सर्जित होंगे और उनमें से ही हम चयन करेंगे। आज मैं आपको ये बताऊंगा कि कटिंग के समय, ये 2 साल के पौधे हैं, कि कटिंग के समय क्या सावधानी रखनी है। आप देखिए ज़रा थोड़ा सा, देखिए ये शाखा देखिए, आप पास में दिखाओ, ये शाखा देखिए, इसमें 1 2 3 4 डंडियाँ हैं। ये यहाँ तक भूरी हो चुकी है, हम इसको यहाँ से काटेंगे, यहाँ से काटेंगे ऐसे। कट हमेशा तिरछा लगाइए, थोड़ा बीच में। ये एक ध्यान रखिए, ये जो दो इसकी नोड हैं इनके बीच में से कटना चाहिए, कि यहाँ से काटिए। अब देखिए ये जो ये शाखा है, अब हमें सवाल ये है कि क्या इसको हम रखें या ना रखें। मैं इसको नहीं रखूँगा, कारण ये है, आप देखिए ये इधर को भीड़ करेगी तो पौधा बहुत घना हो जाएगा, इसलिए हम इसको यहाँ से हटा देंगे। ये देखिए, आपको एक ध्यान रखना है, ये वाली हटा, ये ध्यान रखना है कि बीच में जब कल्ले निकलेंगे, देखिए चारों तरफ से कल्ले निकलेंगे तो बहुत अधिक घना न हो, इसको काटिए। अब ये वाला, ये शाखा देखिए इसमें कितने कल्ले हैं, तो हम इस वाली शाखा को भी हटाएंगे। इसको काटो, सुनिए, ये भी हटाओ, ये वाली, ये भी हटाओ। अब देखिए ये बिल्कुल सीधा ऊपर को जाएगा, तो हम इसमें से इसको, आप ये देखिए एक ध्यान से कितने अच्छे कल्ले चल रहे हैं। बस ये देखिए, जैसे ही पत्ते हटाएंगे कल्ले चलने शुरू हो जाएंगे। यहाँ से काटो इसको।
कट हमेशा तिरछा लगाए कि बारिश का पानी न रुक सके। इसको हटा दे, यहाँ से हटा दे। ये देखिए, अब आप देखेंगे, इसको हटा दे ना, यहाँ से इसको इसको इस वाली शाखा में हमें ज़्यादा कुछ नहीं करना पड़ा। इसमें देखिए ये जो ये वाली है इसको हम हटा देंगे इसको। अब ये तीन है, इसको यहाँ से ले लीजिए, यहाँ से इसको यहाँ से ले लीजिए, इसको यहाँ से ले लीजिए, ये देखिए। अब इनको ले लो, आइए। ये अब देखिए तीन बची हैं, इसको हम, हाँ, अब इसमें से ये जो ये दोनों शाखाएं हैं देखिए, इसमें से जो भी कर ले, यहाँ बहुत घना बनाएंगे तो इसको हम ज़्यादा बड़ी नहीं रखेंगे, यहाँ से छोटी रखेंगे हम इसको। ये देखिए, ये देखिए, अब इसको थोड़ा बड़ा करेंगे आप, इसको यहाँ से बस। जितनी भी सूखी इस तरह की शाखाएं हों उन सबको हटा दीजिए। जो सूखी शाखाएं होंगी इसको यहाँ से हटा दो, इसको भी हटा दो, इसको इस नीचे वाले को हटा दो, इसको ये सूखी वाले भी हटा दो। इसके बाद हम क्या करेंगे, बस हो गया। आप इसके पत्ते हटवा दीजिए और इस पर अगर आप कराएंगे, वैसे तो मौसम अच्छा है, कल बारिश होने वाली है तो, लेकिन मैं फिर भी रिकमेंड करूंगा कि आप कॉपर ऑक्सीक्लोराइड का स्प्रे अवश्य करें। कुछ लोग हैं नहीं करते, तो ये देखिए ये तीन शाखाएं, 1 2 3, अगर आप चाहे तो इस वाली को भी हटा सकते हैं, क्योंकि जब इसके कल्ले निकलेंगे और इसके कल्ले निकलेंगे तो ये देखिए बहुत घनी हो जाएगी। देना कटर जाना मेरे को। तो किसान साथियों इसमें कोई ऐसा हार्ड एंड फास्ट रूल नहीं है। ये देखिए ये लो। अब आप इस पूर्ण पौधे को ध्यान से देखिए, मैं इसके पत्ते हटा रहा हूँ विशेषकर। ये देखिए, आज मेरा हाथ काम नहीं कर रहा है, तो एक मेरा कजिन है ये, मैंने इससे रिक्वेस्ट किया है और एक मजदूर बुलाया है मैंने, उसको पहले सिखाया और फिर करा। बिल्कुल मेरे हाथ से कटर चल ही नहीं रहा। कल मैंने 4 लाइन की कटिंग की थी। ये देखिए, इनको हटाइए। किसान साथियों, मैंने बार बार बताया है कि पत्ते एनर्जी लेते हैं और हमें इस वक्त पौधे की कोई भी एनर्जी नहीं करनी है। और वैसे भी ये पत्ते जितने भी देखेंगे आप, पक चुके हैं ये पत्ते, ये अपने आप ही स्वतः भी गिर जाएंगे, लेकिन तब तक हम इनमें क्यों अपना जो भोजन देंगे वो नष्ट करें। अब आप थोड़ा सा इसको ध्यान से देखिए, ये इस तरह की छतरी की तरह बन गया, जिसको हम छतरक कहते हैं, और इसका क्लोजअप लेकर चारों तरफ से घूम जाए इसको जरा।
अब यहाँ लाओ, इसे देखना अच्छी तरह से, वो अलग। ये देखिए किसान साथियों कितना अच्छा कल्ला निकल रहा है, ये कल्ला। तो ये जो पत्ता तोड़ा है थोड़ा ध्यान से करना है आपको, और इसमें जितने भी कल्ले निकलेंगे, देखिए 2 2 4 2 6 कल्ले ये मेरे को देगा। यहाँ से 6 कल्लों का सर्जन होगा, 2 2 4 2 6 2 8 का सर्जन होगा, 2 2 4 2 6 2 8 10 का सर्जन होगा। लेकिन मैं इनमें से सब नहीं रखूँगा, जैसे मैं इसको रखूँगा, इसको नहीं रखूँगा, इसको रखूँगा, फिर इसके सामने इसको नहीं रखूँगा, इसको रखूँगा और इसको रखूँगा। तो मैं फिर चयन करूँगा कल्लों का कि मुझे कौन सा रखना है, और प्रत्येक कल्ले से कम से कम हमें 6 अमरूद मिलेंगे। ध्यान रखिए कि जो तीसरी पत्ती निकलेगी, जो मेरे ललित है उसमें तीसरी पत्ती से आता है, लेकिन कल मैंने कुछ अमरूद में देखा है, मेरे को याद नहीं रहा कि वो बर्फ़ खान था या जी विलास था, उसमें दूसरी पत्ती पर ही आपका वो था, कलियाँ आई थी। तो कलियाँ 3 के जोड़े में निकलती है, तो मैं कोशिश करूँगा उनमें से एक एक रखे, वो मैं तभी आपको दिखाऊंगा, क्योंकि मुझे बहुत अधिक मात्रा में अमरूद नहीं लेने हैं। जितने अमरूद लूँगा वो फिर स्वस्थ होंगे, और हो सकता है कम से कम 300 ग्राम का एक अमरूद अवश्य होगा, और आधी किलो तक का भी अमरूद हो सकता है। उन पे मैं थोड़ा अब की बार कुछ लाइन में फॉगिंग भी करूँगा, जो मेरा एक वो बैगिंग, जो बैग लगाऊंगा और देखूंगा कि इसका क्या रिजल्ट आता है और आपके साथ साझा करूँगा। तो देखिए किसान साथियों, इनमें भरपूर आप देखिए कितना अच्छे कल्ले चल रहे हैं। ये देखिए, ये कल्ला है, ये कल्ला निकल रहा है यहाँ पे, और लगभग सब में अभी थोड़े दिनों बाद चूँकि बरसात का मौसम आ चुका और सब में कल्ले नज़र आ रहे हैं, आप देखिए। तो किसान साथियों, ये था कटिंग का सिद्धांत। एक बार फिर मैं बता देता हूँ आपको, जो भूरी शाखाएं हो चुकी है उनका चयन करना है, और ये ध्यान रखना है कि पौधा, तीन बातें ध्यान रखनी है। पहला ये कि आपकी शाखा वहाँ तक काटनी है जहाँ तक वो भूरा रंग हो चुका हो, यानी पक चुकी हो। दूसरी ये ध्यान देना है कि क्या शाखा ये अमरूद का वजन उठाने के लायक हो गई है, ऐसा ना हो कि शाखा ही नीचे झूल जाए। और तीसरा ये कि जब आपके कल्ले निकलेंगे कहीं वो क्रॉस तो नहीं कर रहे, तो प्रॉपर अगर हवा का प्रवाह होगा, उसको धूप मिलेगी और हवा निकलेगी तो फंगस का कम अटैक होगा, बीमारी कम आएंगी और आपके अमरूद भी स्वस्थ होंगे। किसान साथियों, कल मैं कोशिश करूंगा कि सुबह मेरा विचार है कि जो मेरा घर पर अमरूद है जिसने मुझे इतनी ख्याति दिलाई, मैं उसकी भी कटिंग करूंगा और उसकी एक बहुत विस्तृत वीडियो बनाऊंगा, वो भी मैं दिखाऊंगा। ये तो जस्ट आपकी इन्फॉर्मेशन के लिए है कि किस प्रकार ये कार्य हो रहा है। धन्यवाद।